कि कल तक जो पढ़ाई हुआ था वो क्लियर था आप लोग को?
Yes sir.
तो देखिए हम लोग अभी तक पढ़े हैं जो भी उसमें वो है Newton first law of motion, है ना, न्यूटन की गति का पहला नियम। तो वो बहुत ही सिंपल सा नियम है जिसको अगर बहुत ही साधारण भाषा में समझा जाए अगर, तो ये, ये कहता है कि भाई कोई भी वस्तु या कोई भी चीज जो है अपनी जगह से नहीं हिलता है या अपनी अवस्था में परिवर्तन नहीं करता है, मतलब चाहे उसका शेप बदलना हो, चाहे उसका, उसकी गति बदलनी हो, चाहे उसकी स्थिति बदलनी हो, वो तब तक नहीं होता है जब तक कि कोई अनबैलेंस्ड Force उसके ऊपर नहीं लगता है, है ना। तो ये तो है आपका फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन। अब इसको जैसे भी आप लोग अपने एग्जाम के हिसाब से जैसे भी प्रिपेयर करें वो ठीक है। एग्जाम में अगर पूछे कि भाई write the first law of motion, तो आप देख लीजिए कैसे लिखना है, लेकिन कुल मिला के मुद्दा इतना ही है कि कोई भी जो है वस्तु, अ, कोई भी चीज अपनी स्थिति को नहीं बदलती जब तक ऊपर, जब तक कि उसके ऊपर कोई अनबैलेंस्ड Force नहीं लगता है। अनबैलेंस्ड मतलब असंतुलित बल, या सी-, सीधी भाषा में कोई एक्स्ट्रा बल, मतलब नहीं था कोई चीज पड़ा हुआ है तो उसको आगे बढ़ने के लिए एक बल लगता है। तो that is the first law of motion. Good evening बेटा, आप लोग सबको मेरा स्क्रीन देख पा रहे हैं?
Yes sir.
तो आज जो हम लोग जैसे गिनती करते हैं 1 2 3 4, राइट, तो अब गिनती में Newton first law, first law of motion हो गया, तो अभी एक नंबर की बात हो गई, अब 2 नंबर और 3 नंबर पे जाएँगे, सेकेंड और थर्ड लॉ ऑफ मोशन। ठीक है, आप में से कोई अगर जानता है कि what is second law of motion तो चाहे तो एक बार बोल सकते हैं, नहीं तो हम तो बताएँगे ही। कोई है जो बोलना चाहेंगे कि what is second?
No sir.
नहीं, कोई बात नहीं। तो देखिए टीचर तो तभी जब खुश होता है जब बच्चा लोग बोलता है कि मेरे को नहीं पता है, तो टीचर का छाती चौड़ा हो जाता है कि अरे चलो मौका मिल गया हमको कुछ बताने का, है? अगर आप लोग बोलते हुए सबको पता है सर आप टाइम खराब कर रहे हैं, तो नहीं बताते। तो चलिए आगे बढ़ते हैं फिर। तो हम लोग सेकेंड लॉ ऑफ मोशन मतलब न्यूटन की गति का दूसरा नियम, ठीक है, second law of motion and third law of motion. अगर इसको हम चाहें कि भाई 5 मिनट में बोल करके निकल जाए तो वो भी काम हो जाएगा, लेकिन जरूरी है समझना। तो सबसे पहले देखिए एक चीज है, एक, एक टर्म होता है अंग्रेजी में इनर्शिया, इसका हिंदी मीनिंग देखते हैं पहले, इसको समझना थोड़ा सा जरूरी है। कल हम 2-3 बार बोले भी थे इनर्शिया के बारे में, लेकिन समझाए नहीं थे जानबूझ के। यह है जड़ता।
अब जड़ता तो आप सीख लीजिएगा, फिर भूल भी जाइएगा, ठीक है। इनर्शिया जो है वर्ड रहेगा याद। तो मतलब कुछ कुछ हिंदी का वर्ड होता है जो बड़ा मुश्किल होता है, जो मतलब कुछ समय के बाद जो है दिमाग से निकल जाएगा। तो इनर्शिया को ध्यान में रखते हैं, जड़ता भी आप ध्यान में रहेगा आपको अगर जानते हैं तो, नहीं भी जानते हैं तो कोई बात नहीं। ये इनर्शिया जो वर्ड है इसका मतलब क्या होता है ना कि अब जैसे आप बैठ, आप लोग जो लोग क्लास में भी बैठे हुए हैं, ठीक है, उसके बाद बोला जाए कि भाई चलो फटाफट उठ करके एक गिलास पानी लेके आ जाओ। तो जो बैठे हुए ना, क्या होता है कि शरीर उस पोजीशन में फिक्स हो गया है, अभी उफ, कौन जोर लगाएगा, कौन उठेगा, कौन जाएगा, आलस्य हो रहा होता है। उसी तरह से अगर आप दौड़ते जा रहे हैं, ठीक है, देखिएगा आप अगर मान लीजिए कुछ टाइम से आप रन कर रहे हो, दौड़ रहे हो आप, उसके अचानक से अगर आप रुकना चाहते हो तो उसके लिए भी आपको थोड़ा सा जोर लगाना पड़ता है। जोर लगाना पड़ता है इन द सेंस मतलब ब्रेक लगाना पड़ता है खुद को, क्योंकि शरीर जो है उस गति में ऑलरेडी है, उस, उस स्पीड में चल रहा है, ठीक है। तो this is exactly what is inertia. मतलब आप जिस स्थिति में हो उस स्थिति को चेंज करने के लिए करना जो है उसके लिए एफर्ट लगता है। और जो, जो भी वस्तु है, बॉडी है, इंसान है, गाड़ी है, जो भी है, वो अपनी उसी स्थिति में रहना चाहता है। तो आप लोग में से जो लोग कभी स्कूटर के बारे में थोड़ा सोचे होंगे अगर, या, या गाड़ी या कार के बारे में सोचे होंगे, तो उसमें आप लोग देखे होंगे first gear, second gear, third gear, fourth gear होता है उसमें, ठीक है। जो फर्स्ट गियर जो होता है ना, उसमें सबसे ज्यादा ताकत लग रहा होता है। अगर, अ, मतलब मैं, ये मेरा खुद का एक अनुभव है, एक्सपीरियंस है, कि जब स्कूटर चलाना मैं सीखा पहली बार, तो उस समय क्या भाई फर्स्ट गियर पे गाड़ी डालो और इसके बाद धीरे धीरे करके इसको स्टार्ट किया। और सो, सोचा कि फिर पता था कि भाई second gear, third gear, fourth gear भी करना होता है, लेकिन फर्स्ट गियर में करते करते ही मैं तो क्या अंतर पड़ता है, क्यों सेकंड गियर करना, खूब जोर से एक्सेलरेट किया। क्या हुआ, स्कूटर चलना था ऐसे, स्कूटर खड़ा हो गया ऐसे, अगला चक्कर जो था ऊपर की ओर चला गया। वो जैसे वो इसलिए होता है कि फर्स्ट गियर में जो है ना गाड़ी में बहुत ज्यादा, अ, मतलब, अ, फर्स्ट गियर जो है उसमें काफी ताकत लगती है, मतलब वो, वो इस चीज से रिलेटेड है इनर्शिया से कि भाई गाड़ी रुकी हुई है, उसको आपको स्पीड पकड़ाना है, अगर उसको स्टार्ट करना है अगर, तो तभी सबसे ज्यादा ताकत लगती है। जब चल पड़ा है तो फिर एक्स्ट्रा हल्का सा एक्स्ट्रा जोर लगाएंगे तो सेकंड गियर जोर लगाएंगे, थर्ड गियर, फोर्थ गियर होगा। लेकिन जो स्थिर अवस्था से उसको चलाने के लिए ज्यादा ताकत लगती है। This is what is called inertia. तो हर एक, हर एक वस्तु, हर एक चीज अपनी जो है करंट स्टेट में उसी अवस्था में रहना चाहती है। आपको उससे चेंज करना हो तो उसके लिए जोर लगता है, उसके लिए बल लगाना पड़ता है। तो दिस इज कॉल्ड इनर्शिया। तो मतलब इसको आप हमेशा ये सोचना है कि बैठे हुए हैं तो पानी पीने के लिए उठना है अगर, तो इनर्शिया है वहां पे। आप चल भी रहे हैं, अगर आप एक स्पीड से चल रहे हैं, अगर चाहे आपको स्पीड बढ़ाना हो चाहे स्पीड घटाना हो, दोनों के लिए आपको बल लगता है। And that again relates back to the same theory कि आप जिस स्टेट में हैं उस स्टेट से चेंज करने के लिए एक्स्ट्रा बल लगता है, एंड तभी तभी वो आपका स्टेट चेंज होता है। अगर मान लिया जाए कि आप पाँच किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से वॉक कर रहे हो, आपको पाँच किलोमीटर के बदले पंद्रह किलोमीटर की रफ्तार से चलना है या दौड़ना है अगर, तो आपको एक्स्ट्रा जोर लगाना पड़ेगा। और मान लिया आपके साथ कोई कम्पीट कर रहा है, आपको अगर उसको पछाड़ना है, अगर आपको बीस के स्पीड से दौड़ना है तो आपको और स्पीड बढ़ाना पड़ेगा, तो आपको और जोर लगाना पड़ेगा। तो ये आपका स्टेट ऑफ इनर्शिया है, पाँच किलोमीटर प्रति घंटा आपने बढ़ाने के लिए जोर लगाया और स्पीड में चलने लग गए। अगर इससे भी और बढ़ाना है तो और जोर लगेगा, तभी आप पंद्रह से बीस की स्पीड पे जाएंगे। तो मतलब जो भी स्टेट है आपका, अगर आप रुके हुए हैं, जीरो पे हैं, जीरो से पांच करना है तो आपको जोर लगाना पड़ेगा। तो ये इनर्शिया का मतलब अंडरस्टैंडिंग यही है कि आप जिस स्टेट में हैं वहां से बढ़ाने के लिए आपको जोर लगाना पड़ता है। उल्टा है, बीस पे अगर चल रहे हैं, आप चलते जा रहे हैं, चलते आराम से, अभी उसको घटाना है, बीस से पांच करना है तो ब्रेक लगाना पड़ता है, कम करना पड़ता है, स्पीड को कम करना है उसके लिए भी जोर लगाना पड़ता है। और अब यहाँ पे जोर लगाने की बात कर रहे हैं तो आप सोचिए कि एक छोटा सा ऑटो तीस के स्पीड पे चल रहा है, तीस किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड पे चल रहा है, और एक ट्रेन तीस किलोमीटर की स्पीड से चल रही है। मैंने कहा कि आपको जिस स्पीड से चल रहा है उसको कम करने के लिए जोर लगाना पड़ता है। तो ये भी ऑटो भी तीस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चल रही है, ट्रेन भी तीस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चल रही है। दोनों को रोकने के लिए, ब्रेक लगाने के लिए, स्टेशन आ गया रोकने के लिए, जीरो करने के लिए जोर लगाना पड़ेगा। लेकिन आप सोचिए कि ऑटो को रोकने के लिए जितना जोर लगेगा और ट्रेन को रोकने के लिए जितना जोर लगेगा, उसमें अंतर होगा। मान लिया कि वो ट्रेन को रोकना और ऑटो को रोकना, दोनों दोनों गाड़ियों का ब्रेक फेल हो गया है, ठीक है, ऑटो का भी ब्रेक फेल हो गया, ट्रेन का भी ब्रेक फेल हो गया, और आपको अपना जोर लगा के रोकना है उसको। चलिए तीस थोड़ा ज्यादा हो जाएगा, एक काम करते हैं, एक जीरो निकाल देते हैं, ठीक है। अब स्पीड से ऑटो भी तीन किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चल रही है, चल रहा है, और ट्रेन भी तीन किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चल रही है। और मान लिया जाए कि दोनों का ब्रेक फेल हो गया है, आपके ऊपर वो जिम्मेदारी है उसको रोकने का। इसको आप शायद रोक पाएंगे, इसको नहीं रोक पाएंगे, ठीक है। कितने भी पहलवान आप क्यों नहीं हो, इसको रोकने का, इसको रोकना आपके बस का है, क्योंकि ये छोटी छोटी चीज है और ये सॉरी ये बहुत बड़ी चीज है, इसका वजन बहुत ज्यादा है, इसका वजन बहुत कम है। तो यहाँ पे क्या बताना चाह रहा हूं मैं कि जो इनर्शिया है, इनर्शिया ये बताता है कि कोई भी अपनी स्थिति में रहता है उसको चेंज करने के लिए जोर लगाना पड़ता है, उसकी स्थिति को चेंज करने के लिए, उसकी स्पीड को चेंज करने के लिए, उसके आकार को चेंज करने के लिए। तो that is what inertia says. लेकिन एक और भी चीज है जो काफी बड़ा रोल प्ले करती है, वो ये है उसका वजन, उसका मास, ठीक है। ऑटो हल्की फुल्की चीज है, उसका स्पीड को कम करने के लिए आपको कम, उसका मास कम है तो उसका बल भी कम लगेगा, ताकत भी कम लगेगी। ट्रेन का भी स्पीड, ट्रेन की स्पीड भी थ्री किलोमीटर प्रति घंटे थी, लेकिन उसको अगर आपको रोकना हो तो ये हमारे आपके लोगों के बस का नहीं है, क्योंकि इसका वजन बहुत ज्यादा है। तो ये इनर्शिया और मास, ये दो इंपॉर्टेंट चीज होती है, मतलब जड़ता और वजन, ठीक है, दो दो बहुत इंपॉर्टेंट चीज होती है। इनर्शिया ये बताता है कि आप किसी भी स्थिति में है, उस स्थिति को चेंज करने के लिए, स्पीड को चेंज करने के लिए वजन लगता है। और और मास जो है वो वो डिटरमिन करता है कि कितना वजन लगेगा स्पीड को चेंज करे। मतलब वो अगर कोई हल्की चीज है, मान लिया जाए कि आपको अगर एक एक फूल, एक फ्लावर, एक फूल उड़ता हुआ आ रहा है, उसको रोकना है, वर्सेस एक एक क्रिकेट बॉल आ रहा है आपकी तरफ सेम स्पीड से, उसको रोकना है, तो दोनों में अंतर है। वो जो गुलाब का फूल जो आ रहा है या चमेली का फूल, जो भी फूल हो, उसको उसी स्पीड से आ रहा है और सेम स्पीड से एक बॉल आ रही है, क्रिकेट की बॉल, तो दोनों को रोकने के लिए अलग अलग बल लगता है। तो वही है, मतलब आप उसी को एक्सपीरियंस कर सकते हो कि अगर आपकी तरफ कोई एक जो है गेंदे का फूल फेंका आपको, आपकी ओर तीन किलोमीटर या पांच किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से, उसको कैच करके रोकना हो अगर आपको, वर्सेस एक बॉल आ रही है उसी स्पीड से, उसको रोकना हो, तो उसमें दोनों में अलग अलग बल लगता है। और only difference for this is mass, दोनों का वजन, ठीक है।
तो इनर्शिया और मास दो इंपॉर्टेंट चीजें हैं, दोनों को जानना जरूरी है। इनर्शिया क्या बोलता है वो हम सब लोग बात कर चुके हैं अभी, और mass is a very important role. Mass is something that plays a very important role with respect to inertia, कि भाई जो बल लगेगा उसको कितना बल लगेगा वो मास डिटरमिन करता है। मतलब साइकिल को रोकना वर्सेस ट्रक को रोकना, सेम स्पीड से आ रहा हो तो भी दोनों में जो अलग-अलग बल लगता है वो डिटरमिन होता है इसके ऊपर, और बेस होता है इसके ऊपर कि का वजन कितना है, ठीक है। मतलब एक छोटा बच्चा दौड़ते हुए आ रहा है आपके तरफ, दो साल का छोटा बेबी है दौड़ते हुए आपकी तरफ आ रहा है, उसको रोकना है, वर्सेस एक हाथी का बच्चा दौड़ते हुए आ रहा है, उसको रोकना है, उसमें अंतर है, ठीक है। तो ये तो इनर्शिया और मास का खेल था। यहाँ तक में कोई कंफ्यूजन हो तो बताइए भाई।
No sir.
No sir.
Okay, तो अब इसके बाद जो है हम लोग आगे बढ़ते हैं। इनर्शिया और मास को जानना इसलिए जरूरी था, या लोग बोलिए।
अ, सर आप बोल रहे थे कि इनर्शिया उसके मास के डायरेक्टली डिपेंडेंट होता है, जिसका आप हिंदी बोल रहे थे वजन। अ, वजन और मास दोनों सर डिफरेंट चीज है। जहाँ तक हमको याद आ रहा है सर, मास का हिंदी होता है द्रव्यमान।
द्रव्यमान, द्रव्यमान, हाँ। तो देखिए द्रव्य, अब, अब ये बताइए द्रव्यमान, ठीक है, द्रव्यमान अगर किसी जगह का द्रव्यमान ज्यादा होगा तो उसका वजन कम होगा।
हाँ। वो सर डिपेंड करता है कि उस जगह का ग्रेविटेशनल Force कितना है।
तो इसको वही बोल रहे हैं कि इसको, इसको मतलब द्रव्यमान आप लोग कितना लाइफ में कितना बार यूज करते हैं, सुबह से लेकर शाम के बीच में कितना बार द्रव्यमान यूज करते हैं? नहीं करते।
हाँ, नहीं करते।
तो तो इसीलिए इसको समझाने के लिए, सीधी भाषा में समझाने के लिए I was saying कि वजन, क्योंकि आप उसको, उसको रिलेट कर पाते हैं। तो यहाँ पे हम जो भी बोल रहे हैं this is, this is not an official thing. मैं मतलब यहाँ पे मेरा जो भी बोला जा रहा है उसको आप एकदम वर्बैटिम अगर नोट करके एग्जाम में लिखिएगा तो धोखा हो सकता है। You might still get the benefit of doubt, क्योंकि द्रव्यमान कोई यूज नहीं करता है और वजन हर कोई यूज करता है, समझने में तो आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे ये class is primarily for making sure कि कॉन्सेप्ट्स वाला चीज को आप रिलेट कर पा रहे हैं। और मतलब स्टिल I would assume कि आप लोग सभी लोग क्लास करने के बाद में भी बुक को रेफर करेंगे। This is not the only source of information for you guys.
I will use और I will keep on using terms which are easy to relate. लेकिन हाँ, I mean point taken, वजन और mass are not the same thing, right? But but I mean I I leave it for you guys to kind of use the right term when it is needed, है ना?
Yes sir.
ठीक है, मतलब अभी अभी अब अगर मान लीजिए मैंने एग्जांपल दिया होता, अगर मैं एकदम कॉपी बुक के हिसाब से जाता कि भाई एक बच्चे का द्रव्यमान और एक हाथी का द्रव्यमान अलग अलग होता है, tell me how much you will keep it with you. अगर मैं बोलूँ एक बच्चे का वजन और एक हाथी का वजन अलग अलग होता है, you will be able to relate. Okay, तो उतना ही खेल है बस, और कुछ नहीं, है? ठीक है, आगे बढ़े।
Yes sir.
Okay, तो हाँ, तो अभी तक हम लोग इनर्शिया और मास की बात कर रहे थे। ये दोनों का इंपॉर्टेंट रोल होता है टू अंडरस्टैंड कि Force कितना लगेगा। अब आलोक ने बोल दिया कि भाई मास को वजन मत बोलिए सर, द्रव्यमान बोलिए, तो द्रव्यमान बोलेंगे। लेकिन रिलेट करना आपको ऐसे ही है कि कोई चीज, कोई भी हल्की चीज और भारी चीज के ऊपर डिपेंड करता है कि उसको, उसका इनर्शिया को चेंज करने के लिए कितना आपको Force लगेगा, ठीक है। And that is exactly what the Newton second law of motion says. तो आइए सेकंड लॉ ऑफ मोशन को समझते हैं। तो आलोक, आपके पास कोई डेफिनेशन है सेकंड लॉ ऑफ मोशन का तो बताइए, नहीं तो फिर हम, हम अपना स्टाइल में बताएँगे फिर।
ठीक है सर, बताता हूँ। अ, न्यूटन सेकेंड लॉ हिंदी में कह सकते हैं सर?
बोलिए। हाँ, जैसे ही बोलना बोलिए ना, कोई दिक्कत नहीं है, हम लोग सब लोग हिंदी इंग्लिश दोनों में चलता है।
<laughs> तो सर न्यूटन का सेकेंड लॉ ये कहता है कि किसी भी चीज को अगर आपको एक्सेलरेट करवाना है या यानी कि उसका अगर वेलोसिटी बढ़ाना है तो उसके ऊपर आपको Force लगाना पड़ेगा, और जितना Force लगाना पड़ेगा वो डिपेंड करता है उसके इनर्शिया पे, क्योंकि अगर उसका इनर्शिया ज़्यादा होगा तो वो ज़्यादा वेलोसिटी नहीं पाएगा, अगर इनर्शिया कम होगा उसका, यानी कि मास कह सकते हैं, कम होगा तो वो ज़्यादा वेलोसिटी पाएगा।
हम्म। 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 ओके,
बस।
गुड। तो देखिए, that is the starting point. अभी थोड़ा सा इसको और प्रैक्टिकली रिलेट करते हैं।
मेरा, मेरा काम यही है कि आप लोग को ये सब सब्जेक्ट को आसान कर दे, बाकी आप लोग ये मान के चलते हैं कि आप लोग पढ़ के और तेज बनेंगे, ठीक है। तो अभी एकदम सीधी साधी भाषा में समझाते हैं कि या इसको रिलेट करने की कोशिश करते हैं। चलिए मान, जैसे अभी तक एक चीज तो हम लोगों ने सीखा कि भाई इनर्शिया जो है वो किसी भी चीज को अपनी गत-, स्थिति में रहने के लिए मजबूर करता है। जिस स्पीड से चल रहा है उसी स्पीड से चलना चाहेगा, रुका हुआ है तो रुका रहना चाहेगा, उसको आपका स्पीड बढ़ाना है, उसकी आकार, उसका आकार चेंज करना है, अ, उसको स्थिर अवस्था से आगे मूव कराना है, तो आपको जोर लगाना पड़ता है। That is what inertia says. और कितना जोर लगाना पड़ेगा, that is a function of mass. तो मतलब छोटे बच्चे को अगर दौड़ाना है दो किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से वर्सेस मेरे जैसा कोई मोटा ताजा आदमी को दौड़ाना है तो उसके लिए ज्यादा जोर लगेगा, ठीक है। तो अभी अब देखते हैं यहाँ पे, चलिए मान लिया जाए कि एक गाड़ी चल रही है दो किलोमीटर प्रति, मैं क्या कर रहा हूँ, एक गाड़ी है मान लिया जाए ये चल रही है पांच किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से, ठीक है। तो ये इसका इनिशियल वेलोसिटी है, मान लिया जाए इसको यू बोलते हैं, यू जो, यू जो है ये है पांच किलोमीटर प्रति घंटा। तो इसको अब ये समझिए कि यहाँ फ्रिक्शन Force नहीं लग रहा है, कोई हवा नहीं चल रही है, गाड़ी का स्पीड को कोई कम करने की कोशिश नहीं कर रहा है, ठीक है। मतलब वो पांच के स्पीड से चल रहा है, चल रहा है, उसको कोई, कोई नहीं रोक सकता उसको। मतलब पांच की स्पीड चार की स्पीड हो जाएगी या पांच से छह हो जाएगा, जब पांच से छह हो जब आप एक्सेलरेट करोगे, और पांच से चार हो जाएगा जबकि उसको कोई ब्रेक लगा रहा हो, कहीं से कुछ को उसकी गति को कम करने की कोशिश कर रहा हो। तो ये मान के चलिए, ऐसा संभव नहीं है ऐसे कि मान के चलिए कि जिस सड़क पे चल रहा है वहां पे कोई फ्रिक्शन Force नहीं है, कोई घर्षण बल नहीं है, कोई इसकी गति को कम करने की कोशिश नहीं कर रहा, तो पांच की स्पीड से बिंदास चलता रहेगा, कोई दिक्कत नहीं है उसको, ठीक है। अभी आप होता है कि भाई ठीक है, सेम सड़क पे इसका पांच के स्पीड को हमको करना है दस किलोमीटर पर प्रति घंटा, तो ऑब्वियसली इसके बल लगाना पड़ेगा, इसके लिए जोर लगाना पड़ेगा। मतलब आप अपनी इसकी स्पीड को करना चाह रहे हो वी दस किलोमीटर प्रति घंटा, ठीक है। अब एक चीज सोचिए कि पांच से दस की स्पीड करने के लिए आपको, मतलब आपका इनर्शिया को आप चेंज कर रहे हो उसका, ठीक है, इनर्शिया मतलब जो अभी पांच किलोमीटर प्रति घंटे का रफ्तार है उसको आप दस करना चाह रहे हो, तो ऑब्वियसली जोर लगाना पड़ेगा, ठीक है। अब ये सोचिए कि आपको अगर पांच से दस का स्पीड करना हो एक सेकंड के अंदर वर्सेस दस मिनट के अंदर, तो एक सेकंड में करने के लिए आपको कितना जोर लगेगा, और दस मिनट में करना मतलब धीरे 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 करके जोर लगा सकते हो, जो, जो मतलब कम बल लगाओगे और ज्यादा टाइम तक लगाओगे, है ना। यहाँ पे ज्यादा बल लगा रहे हो, कम टाइम में लगा रहे हो। यहाँ पे ज्यादा टाइम है आपके पास तो कम बल लगा रहे हो, मतलब जो Force लगा रहे हो आप, कम Force लगा करके थोड़ा टाइम तक लगाते जा रहे हो, तो उसका स्पीड पांच से दस पहुंच जाएगा। अगर आप लोगों ने टीवी का एडवर्टीजमेंट देखा होगा, आजकल लोग जो गाड़ी बेचते हैं, कार वार बेचते हैं, लोग बोलते हैं zero to fifty kilometre, zero to sixty kilometre in three seconds. तो कोई मैजिक तो हो नहीं रहा है, जोर लग रहा है। Zero to to sixty kilometre in three second मतलब उसको बहुत ज्यादा पावर होना चाहिए उसके इंजन में, तभी वो हो पाएगा। देखते हैं कोई कुछ बोलना चाह रहा है। ओके, तो बेसिकली मुद्दा ये है कि जब आप किसी की स्पीड को बढ़ाते हो पांच किलोमीटर से दस किलोमीटर प्रति घंटा, या यू से वी, जो भी है, मतलब आप पांच से दस बोल रहा हूं मैं यहाँ पे, पांच से पचास भी सोच सकते हो आप। जब स्पीड को बढ़ाते हो तो अगर आपको वही स्पीड उतना ही बढ़ाना, बढ़ाने, उतना स्पीड बढ़ाना अगर आपको कम टाइम में करना हो वर्सेस आपके पास ज्यादा टाइम हो, तो आपका जोर कम या ज्यादा लगेगा, ठीक है। तो मतलब उदाहरण ये होगा, एग्जाम्पल ये रहेगा कि भाई मान लिया जीरो से तीस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार आपको लानी है गाड़ी में, सेम गाड़ी में, ठीक है, एक मिनट में वर्सेस पंद्रह मिनट में। यहाँ पे क्या थोड़ा थोड़ा जोर जो है लग रहा है, सॉरी एक मिनट में, तो यहाँ पे ज्यादा जोर कम टाइम के लग रहा है, यहाँ पे कम जोर ज्यादा टाइम के लग रहा है, यहाँ पे मतलब ज्यादा बल कम टाइम के लग रहा है, ज्यादा Force लग रहा है कम टाइम के लिए। यहाँ पे इस केस में कम Force लग रहा है लेकिन ज्यादा टाइम तक लग रहा है। तो Newton second law of motion वही बोलता है कि जो आपका जो अगर इस स्पीड से स्पीड तक जाना है, अगर आपकी वेलोसिटी को यहां से यहां तक ले जाना है, तो ऑब्वियसली यहाँ पे स्पीड बढ़ रहा है, एक्सेलरेशन हो रहा है, त्वरण हो रहा है, है ना। तो आपको अगर गाड़ी को एक्सेलरेट करना है या किसी चीज का स्पीड को बढ़ाना है तो कितना Force लगेगा वो दो चीज के ऊपर डिपेंड करता है। एक तो भाई कितना वजन है, छोटे बच्चे को भगाना है या मोटे आदमी को भगाना है, ठीक है। तो एक तो उसके मास के ऊपर डिपेंड करेगा, एक तो मास होगा कि कितना जोर लगेगा वो मास के ऊपर डिपेंड करेगा, और दूसरा कि एक्सेलरेशन के ऊपर। अब एक्सेलरेशन मतलब rate of change of velocity, जो हम लोग सीखे थे पहले, है ना, कि अगर मान लीजिए आप ज्यादा एक्सेलरेट कर रहे हो, मतलब ज्यादा जोर लगा रहे हो, तो उसके लिए ज्यादा ज्यादा एक्सेलरेट कर रहे हो मतलब ज्यादा जोर लगा रहे हो।
कम एक्सेलरेट कर रहे हो मतलब कम जोर लगा रहे हो, यानी कि आप ग-, कम एक्सेलरेट कर रहे हो मतलब स्पीड को आप धीरे धीरे चेंज कर रहे हो। ज्यादा एक्सेलरेट कर रहे हो मतलब स्पीड को तेजी से चेंज कर रहे हो। यानी कि जैसे होता है वो जो देखेंगे आप गाड़ियों में जो एक्सेलरेट कर रहा है, घूं घूं का आवाज आ रहा होता है, राइट? तो वो वही उसी को को डिस्क्राइब करता है कि भाई आप ज्यादा एक्सेलरेट कर, एक्सेलरेटर दबा रहे हो मतलब आप जा-, गाड़ी को ज्यादा तेजी से भगाना चाह रहे हो, उसकी ते-, स्पीड को बहुत तेजी से चेंज करना चाह रहे हो। तो आप ज्यादा तेजी से, ज्यादा जल्दी आप स्पीड को चेंज करना चाह रहे हो तो आपको ज्यादा बल लगेगा। और अगर, अगर उसका वजन ज्यादा हो, गाड़ी बड़ी हो, आदमी मोटा हो, तो उसके लिए भी ताकत ज्यादा लगेगी। तो that is exactly what Newton's second law of motion says कि आपको कितना, आपको कितना बल लगेगा वो डिपेंड करेगा मास के ऊपर और आप किस तेजी से स्पीड को चेंज कर रहे हो, कितना तेजी से एक्सेलरेट कर रहे हो, कि मैं आपका जो नया स्पीड है और ये पुरानी स्पीड है उसको कितना तेजी से, मतलब कितना समय में, एक सेकंड में कर रहे हो, दो घंटे में कर रहे हो। और तो आप इसको ऐसे, वही मैंने कहा कि मा-, Force कितना लगेगा वो डिपेंड करता है मास के ऊपर और एक्सेलरेशन के ऊपर, मतलब कितना वजन है उस चीज का और उसका एक्सेलरेशन कितना है। एक्सेलरेशन मतलब ये कि कितनी तेजी से आप उसकी गति को चेंज कर रहे हो। This is, this is what Newton's law of motion says. और न्यूटन ने जो भी दिया था नियम, ये this was based on practical example. तो इसीलिए मैं इस, इस फार्मूला को लिखने से पहले आप लोग को उसका बैकग्राउंड बता रहा था कि भाई देखिए हम लोग ये चीज एक्सपीरियंस कर सकते हैं कि भाई छोटे बच्चे को भगाना है, मोटे बच्चे, मोटे बच्चे को भगाना है, बच्चे को नहीं, मोटे आदमी को, ठीक है, बच्चा मोटा नहीं होता कभी। तो अगर उसका मास कम या ज्यादा है तो ऑब्वियसली आपको पता चल रहा है कि भाई वजन, अब ये ऑटो को मान लीजिए ऑटो रुकी हुई है जीरो की स्पीड पे और एक ट्रैक्टर रुका हुआ है जीरो की स्पीड पे। ऑटो को अगर दो किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार देनी है अगर, और ट्रैक्टर को दो किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार देनी है अगर, तो ऑटो में कम जोर लगेगा। आप और हम भी कर सकते हैं। ट्रैक्टर करने के लिए हमारे आपके जैसे पाँच दस लोग तो लगेंगे कम से कम। तो उसका रीजन ये है कि भाई मास में डिफरेंस है, ये छोटा है, ये मोटा है। और दूसरा है कि भाई किस तेजी से बढ़ाना है। अगर आपको कहे कि भाई दो सेकंड के अंदर, होता है ना कि गाड़ी रुकी रहती है तो देखेंगे आप लोग की बैटरी डूब गई है गाड़ी की, तो लोग धक्का मार के उसको स्टार्ट कर रहे होते हैं, मतलब धक्का मारते हुए एक स्पीड तक गाड़ी आ गई तो उसके बाद फिर उसको स्टार्ट करने की कोशिश करते हैं। तो अगर ऑटो को धक्का मार के स्टार्ट करना है तो एक आदमी धक्का मारे तो काम हो जाएगा। ट्रैक्टर को करना है अगर तो ज्यादा लोग लगेंगे क्योंकि उसका मास ज्यादा है।
और अ, दूसरा चीज है ऑब्वियसली कि किस रे, रेट से आप चेंज करना चाह रहे हो, कि भाई आप दो किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार देना चाह रहे हो दो मिनट के अंदर में, या या दो किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार देना चाह रहे हो पाँच सेकंड के अंदर में। तो पाँच सेकंड के अंदर अंदर में करेंगे मतलब ज्यादा जोर लगेगा, ज्यादा एक्सेलरेट करना पड़ेगा, ज्यादा ताकत लगेगी, ज्यादा लोग लगेंगे, एनी which वे, है कि नहीं। तो ये है Newton second law of motion. अब अब देखिए दोनों चीजों को रिलेट करते हैं। Newton first law of motion क्या बोलता है कि भाई जो चीज जहाँ पे पड़ी हुई है उसको आगे बढ़ाने के लिए आपको एक अनबैलेंस्ड Force लगता है, मतलब उसको एक ताकत लगती है। अनबैलेंस्ड Force ऑब्वियसली मतलब समझिए कि आप किसी चीज के अगेंस्ट लड़ रहे हैं, मतलब गाड़ी रुकी हुई है अगर, ये ऑटो, ऑटो ऐसा दिख नहीं रहा है लेकिन ऑटो ही है समझिए, ठीक है, अब थोड़ा सा दिख रहा होगा, अब थोड़ा और दिख रहा होगा। तो ये ऑटो जो है अगर रुकी हुई है तो इसको रुकी हुई क्यों है, एक जब कोई भी चीज रहती है उसको एक धरती ज- अ, जिस सरफेस पर रहता है उस पर एक, एक Force उसके ऊपर लगा रहता है, वो फ्रिक्शनल Force बोलेंगे। ये अब अभी मतलब एक तो है, सॉरी, एक है इनर्शिया है, उसका अपना एक इनर्शिया है, वो रुका हुआ है, उसको मतलब उसी स्टेट में रहना चाहता है। तो वो जो इनर्शिया की वजह से उसका इनर्शिया का के से ज्यादा उसका बल लगाएँगे तभी वो जाएगा, मतलब उसका वजन जितना है और जो उसका स्पीड जीरो है उसको बढ़ाने के लिए जब आप आगे बढ़ते हैं तो उसके ऊपर फ्रिक्शनल Force लग रहा होता है। जब चलना शुरू होता है तो एक फ्रिक्शनल Force लग रहा होता है कि गति की, अब आप चल रहे हैं इस डायरेक्शन में, फ्रिक्शन Force लग रहा होता है इस डायरेक्शन में, घर्षण बल। तो लेदे के पहला नियम ये बोलता है कि भाई आप किसी भी स्टेट से अगर आप आगे बढ़ना चाहते हैं या किसी चीज का स्टेट स्थिति को चेंज करना चाहते हैं, उसकी स्पीड को चेंज करना चाहते हैं, तो you need an unbalanced force. मतलब उसके ऊपर भी जितना बल लग रहा है उससे ज्यादा बल लगा करके, करके आप उसको उसकी गति को बढ़ा सकते हैं। That is the first law of motion. Second law of motion says कि when you नहीं, second law of motion says that the force needed to change the velocity or change the inertia of any object is a function of mass of the object and the acceleration. मतलब कितनी तेजी से आप वो, इसकी गति को बदलना चाहते हो, बदलना चाहते हो, बढ़ाना चाहते हो नहीं बोल रहा हूं, आप चलती हुई गाड़ी को रोकना चाहते हो अगर, तो भी आपको बल लगेगा, ब्रेक कमजोर है गाड़ी नहीं रुकेगी, ठीक है। तो अगर किसी चीज की गति को आप बदलना चाहते हो तो उसके लिए कितना बल लगेगा उसके वो डिपेंड करता है कि उसका वजन कितना है और आप एक्सेलरेशन क्या है, मतलब कितनी तेजी से उसको बढ़ाना या घटाना चाहते हो, ठीक है। तो ये सेकंड लॉ ऑफ मोशन हो गया। अभी आगे बढ़ने से पहले एक बार थोड़ा पूछ लिया जाए बच्चों से कि भाई सबको क्लियर है या सिर्फ मैं अपने हिसाब से ही चल, चल रहा हूँ। आप लोग सबको सबको फॉलो कर पा रहे हैं?
Yes sir.
समझना आसान है?
ओके।
Yes sir.
और कहीं पे भी मैं फिर से बता रहा हूँ, फिर से बोल रहा हूँ कि भाई कहीं पे भी लगे कि समझ में नहीं आया तो एकदम बिना सोचे समझे रोकना है कि सर ये वाला समझ में नहीं आया, ठीक है।
Okay sir.
तो ये सेकेंड लॉ ऑफ मोशन भी हो गया। तो फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन बोलता है कि भाई जोर लगेगा चलने के लिए, और सेकेंड लॉ ऑफ मोशन बोलता है कि कितना जोर लगेगा, और कितना जोर लगेगा वो, वो डिपेंड करता है कि भाई कितना भारी चीज है और कितनी तेजी से आप चेंज, बदलना चाह रहे हो, ठीक है। तो साधारण भाषा में, साधारण भाषा में यही इसका डेफिनेशन है, यही दो न्यूटन्स लॉ ऑफ मोशन है। अब अगर हम लोग आ जाए कि कुछ एग्जाम्पल देखना हो कि देखिए अभी जैसे कि यहाँ पे आ, देखिए अब, अब जो है आप लोगों को दिख रहा होगा कि ये टीचर जो पढ़ा रहा है तो ये खुद से नहीं पढ़ा रहा है, पढ़ के पढ़ा रहा है। अब पढ़ना पड़ता है, टीचर का काम वही है पढ़ने से पहले। देखिए यहाँ पर एक एग्जाम्पल है, ये हम लोग सभी देसी लोग जो है इस चीज को रिलेट कर पाते हैं कि आप लोग सबको क्रिकेट देखते होंगे। जो देखिए जब कोई बॉल आ रही होती है काफी तेजी से, आप देखिए क्रिकेट का प्लेयर जो होता है ये बॉल को कैच करता है और ये इसको कैच करके हाथ को नीचे लाता है वो, जैसे यहाँ पे पिक्चर में दिख रहा है। क्यों कर रहा है कि भाई उसका इनर्शिया जो है बॉल की है अभी चलने की, वो तेजी से चल रहा है, उसका एक वजन भी है। तो अगर आप तुरंत कैच करके यहीं पे इस जगह पे ही रोक देते बॉल को, अगर कि भाई एकदम स्टिफ करके रोक देते, तो आपने टाइम बहुत कम दिया बॉल की स्पीड को, जिस स्पीड से आ रहा है उसी स्पीड से और जीरो करने के लिए, तो मतलब आपने एक्सेलरेशन काफी बढ़ा दिया, ठीक है। मतलब यहाँ पे एक्सेलरेशन काफी ज्यादा हो गया, या एक्सेलरेशन नहीं इसको डिसेलरेशन बोलेंगे, बट ठीक है, एक्सेलरेशन काफी, मतलब जिस स्पीड से मान लीजिए 50 की स्पीड से है, 50 से जीरो आपने बिना टाइम लिए कर दिया, मतलब एक्सेलरेशन बहुत ज्यादा कर दिया, और वजन तो उसका फिक्स था ही, तो मास हो गया ज्यादा। अभी आपने अगर यहाँ से बॉल को हाथ नीचे तक अगर मूव किया तो मतलब क्या हुआ, आपने एक्चुअली 3-4 सेकंड का टाइम दे दिया, तो जो है जोर जो लगा वो कम जोर लगा। मतलब ये फार्मूला पे अगर आप जाएँगे वापस कि भाई ये आपका वजन तो फिक्स ही है, एक्सेलरेशन जो है v minus u by t होता है कि बॉल 50 की स्पीड से आ रही थी, आपको करना है जीरो, आपने टाइम अगर एक सेकंड नहीं लिया, एक सेकंड ही लिया, तो ये स्पीड काफी तेजी से कम हुई 50 से जीरो, तो ये Force बढ़ गया क्योंकि मास फिक्स ही है। मतलब ऐसे देखिए यहाँ पे फिर से लिखता हूँ, force equals to mass into acceleration के बदले, एक्सेलरेशन के बदले मैं v minus u by t लिख रहा हूँ, ठीक है। फॉर्मूला भी यही होता है, v equal to u plus a t, ठीक है, यानी कि a equal to v minus u by t, ठीक है। तो वही एक्सेलरेशन मतलब v minus u by t। तो इसको अगर इसको अभी जो क्रिकेटर लोग जो होता है, भले वो लोग अब सचिन तेंदुलकर टेंथ पास भी नहीं कर पाए थे, धोनी को भी ग्रेजुएशन करने में बहुत टाइम लगा, लेकिन उनको भी साइंस का जरूरत पड़ा था, भले ही क्लास में फेल कर जाए, लेकिन रियल लाइफ में साइंस का यूज किया होगा उन्होंने, क्योंकि क्रिकेट खेलते थे, कैच तो लेते ही होंगे। तो बॉल का वजन फिक्स है, अगर बॉल 50 के स्पीड से आ रही है, काफी तेजी से शॉट मारा किसी ने, 50 से जीरो करना मतलब कैच लेना है, कैच लेना मतलब बॉल को रोक देना आपके हाथ में, है ना। अगर आप तुरंत रोक देते हो, मतलब बिना हाथ का मूवमेंट किए, जो हम लोग पिक्चर में देख रहे थे यहाँ पर, यहाँ पे अगर तुरंत यहीं पे रोक लेते हो अगर बॉल को, तो आपने टाइम बिल्कुल नहीं दिया खुद को, टाइम बिल्कुल नहीं दिया। तो यहाँ पे देखिए ये फिक्स था, इसका, इसका भी वैल्यू बहुत ज्यादा हो गया। अगर टी का वैल्यू अगर एक सेकंड है तो इसका वैल्यू बहुत ज्यादा हो गया। अगर मान लिया जाए आपने जुगाड़ करके इसको अगर एक सेकंड के बदले चार सेकंड का टाइम लिया, तो पचास से जीरो जो है आपका, वो ये डिफरेंस हो गया पचास, और ये एक के बदले हो गया चार, तो Force कितना हो गया, पचास था, पचास बटे एक और पचास बटे चार। आप सीधा देखिए, आपने अगर तीन या चार सेकंड ले लिया, आपको बॉल को धीरे धीरे करके हाथ नीचे लेके आए अगर, तो क्या हुआ कि Force जो है यहाँ पे जितना Force लगा था उसका वन फोर्थ Force लगा। तो बॉल जो आपके ऊपर, आप जितना आपको ताकत लगाना पड़ रहा बॉल को रोकने के लिए, यहाँ पे वर्सेस यहाँ पे एक चौथाई हो गया। तो that, that is, that is the scientific part of it कि जो हम जो न्यूटन्स लॉ ऑफ मोशन देखते हैं, भले ही सचिन तेंदुलकर मैट्रिक फेल कर गए हो या दो तीन चार लगा हो उनको मैट्रिक पास करने के लिए, लेकिन उन्होंने भी ये फॉर्मूला यूज किया था लाइफ में, रियल लाइफ में, प्रैक्टिकली। तो मेरा ये कहना है कि आप कोई भी एग्जाम दो, कभी भी एग्जाम दो, साइंस आपका पीछा नहीं छोड़ेगा। साइंस और मैथ ऐसा चीज है, ऐसी से, मतलब ऐसे दो सब्जेक्ट्स हैं जो कि आपके साथ जिंदगी भर लगे रहेंगे। तो जब भी, भी आप कुछ कॉन्सेप्ट सीखिए, try relating that with how do you see around yourself, उसका रियल लाइफ एग्जाम्पल क्या है, उसका रियल यूसेज क्या है। अब इतना कुछ बकवास करने के बाद में असली मुद्दा यही है कि आप न्यूटन्स लॉ ऑफ मोशन के हिसाब से देखेंगे तो यही फॉर्मूला है जो आपको याद रखना है। Force equal to mass into acceleration. Acceleration यानी कि एक्सेलरेशन होता है v minus u by t, मतलब ये नई गति है, ये पुरानी गति थी, इसको चेंज होने में कितना टाइम लगा, v minus u by t, ठीक है। तो यही दो फॉर्मूला है जो आपको याद रखना है और आप इसको इसको याद नहीं भी रखो तो हो जाएगा काम एक्चुअली, क्योंकि मैंने किसे कहा कि force equal to mass into acceleration. इसको हम लोग समझ रहे थे कि भाई कोई भी चीज का इनर्शिया जो है वो मास के ऊपर डिपेंड करता है और कितना तेजी से आप उसका इनर्शिया चेंज कर रहे हो, मतलब कितना बल, सॉरी Force जो है इस पर डिपेंड करता है कि इसका वजन कितना है और उसको कितना तेजी से आप उसको कम या ज्यादा करना चाह रहे हो। तो जो एग्जाम्पल मैंने ऑटो और ट्रक का लिया था उसको भी आप रिलेट कर सकते हो कि भाई अगर मास ज्यादा है और तेजी से रोकना है तो बहुत ज्यादा बल लगेगा, मास कम है अ, फिर भी सेम स्पीड से रोकना तो भी कम बल लगेगा, मास कम है और बहुत बहुत धीरे धीरे एक्सीलरेट करना है तो भी कम बल लगेगा। तो ऐसे इसको आप रिलेट कर सकते हो। बाकी कभी कभी फॉर्मूला याद करना पड़ता है, क्या करें, है कि नहीं। तो ये हो गया आपका Newton second law of motion. यहां तक में कोई डाउट कंफ्यूजन हो तो बताइए भाई।
No sir.
चलिए तब आगे बढ़ते हैं फिर। अब आते हैं लड़ाई झगड़े पे। अगर मान लिया जाए Newton third law of motion, okay, ये ये जो है लड़ाई झगड़ा वाला नियम है। अब बोलिए क्यों। Before we try going to Newton third law of motion, okay, अब देखिए मान लिया जाए कि आप चल रहे हो रोड पे कहीं पे, किसी ने आपको बिना मतलब का एक थप्पड़ मार दिया, आप इमीडिएटली क्या करते हो, पलट के आप भी एक थप्पड़ लगा दोगे। फिर मैं मारपीट नहीं सिखा रहा हूं आप लोग को, लड़ाई लड़ाई झगड़ा करना अच्छी बात नहीं है, but I am just telling you कि आप लड़ाई करते हो तो लड़ाई होगी, आप किसी के साथ में प्यार दिखाते हो तो प्यार भी होगा उससे। आप देखोगे रोड पे जो छोटा सा पप्पी रहता है उसको भी आप ऐसे, अगर छोटा सा पप्पी है या या ऐसे भी स्ट्रे डॉग्स रहता है जो कुत्ते सड़क पे जो कुत्ते घूम रहे होते हैं, उनको आप अगर पुचकार दोगे ना तो भी आकर के आपको प्यार दिखाता है, आके पूछ लाने लग जाए आपके साथ, नहीं था वो। So when you care for something right, they care for you. आप किसी के साथ बदतमीजी करते हो तो वो भी आपके साथ बदतमीजी करेगा। तो Newton third law of motion वही लड़ाई झगड़ा नियम। For each and every action there is an equal and opposite reaction. मतलब हर एक क्रिया के बदले एक प्रतिक्रिया होती है। आप जो भी करोगे, होता है कलयुग है, जो भी करोगे जैसा बोओगे वैसा पाओगे। तो मारपीट करोगे तो मारपीट होगा, अच्छे से रहोगे तो अच्छे दोस्त बनेंगे। So that is that is what this is more of a spiritual <laughs> uh, thing when it comes to uh, understanding this. Okay, मतलब Newton's third law of motion is also very much relatable to what we see.
जो कहता है कि हर एक क्रिया के बराबर और विपरीत प्रतिक्रिया होती है, ठीक है। आपने इस डायरेक्शन में जोर लगाया, आपको इस डायरेक्शन में जोर लगेगा। आपने ऐसे थप्पड़ घुमा के किसी को मारा, वो आपको पलट के इसी डायरेक्शन में थप्पड़ लगाएगा, ठीक है। तो ये है Newton third law of motion. अब इसको jokes apart, come let's come to the practical thing. अगर आप चल, ये आप हो, मतलब कोई भी ऐसा दिखता नहीं है मुझे छोड़ के, चलिए ये, ये आप लोग हो, ठीक है। एक बच्चा है यहाँ पे, हम्म? मेरी ड्राइविंग स्किल शानदार है, तो don't worry about it, okay. तो जब ये आप चल रहे हो तो सड़क पे, आपने कभी नोटिस किया कि आप एक्चुअली सड़क के ऊपर जोर लगाते हो, जैसे, जैसे कि अगर आगे जाना है, ठीक है, तो पीछे की तरफ धक्का लगा के फिर आगे बढ़ते हो। बेसिकली आप अपने पैरों से जिस डायरेक्शन में जाना है उसकी उल्टी दिशा में आप पैरों से धरती को पुश कर रहे होते हो। और जब आप करते हो तो धरती गुस्सा होती है, धरती आपके ऊपर जोर लगाती है उल्टी दिशा में। ये तुमने मुझे ऐसे दबाया, मैं तुमको ऐसे धक्का दूँगा, दूँगी, and then you move forward. और सॉरी, तुमने मुझे ऐसे धक्का लगाया, मैं तुमको ऐसे धक्का लगाऊँगी। क्या होता है फिर आप आगे चले जाते हो। तो आप देखिएगा, नोटिस कीजिएगा कि आप जब चल रहे होते हो ना, यू आर एक्चुअली, मतलब, let me turn on my video for a little bit, ताकि आपको मैं दिखा पाऊँ मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ। आप देखिए, ये, ये आपका पाँव है, ठीक है, ये आपका पाँव है, ये धरती है, ये, ये वाला जो हाथ दिख रहा है ये धरती है, ठीक है, इसके ऊपर ही दूसरा आपका पाँव है। आपको अगर चलना हो, आप धरती को ऐसे दबाइए नीचे की ओर, नीचे दबाते हैं, ऊपर जंप करते हैं, ऐसे जंप कर रहे होते हैं, नीचे धरती को दबाते जंप करते हैं। लेकिन जब आपको चलना होता है, चलने के लिए आप क्या करते हैं, पाँव से पीछे ऐसे धक्का लगाते हैं और फिर आगे बढ़ते हैं। आप देखेंगे अगर जो नाव चलाने वाला भी होता है, नाव चलाने वाला जो वो पतवार होता है उसको पीछे की ओर कर रहा होता है, ठीक है। तो हर एक, this is exactly what you will see कि आप जो करना चाहते हो आप उसका उल्टा करते हो। आप मान लीजिए आप चाहते हो कि बच्चा सुधर जाए, तो बच्चे को आप डांटोगे, अगर चिल्लाओगे तो बच्चा भी चिल्लाना सीखता है। आप उसको बोलोगे बेटा ऐसे नहीं करना, तो उसको लगता है कि अच्छा हाँ, मेरे को बहुत प्यार से सिखाया गया, तो मेरे को उसी, उसी इंटेंसिटी से, उतने ही प्यार से मेरे को उसी को समझना है। अगर मैं क्लास में आकर के रोज चिल्लाना शुरू करूँ कि आप लोग कुछ नहीं आता, आप लोग कुछ पढ़ते नहीं हो, Newton second law of motion पूछा आपको कुछ नहीं पता है, तो आप भी उसी हिसाब से रिएक्ट करोगे कि ये सर चिल्लाते हैं, मेरे को जब मौका, मौका मिलेगा मैं भी चिल्लाऊँगा या चिल्लाऊँगी।
And that is exactly what happens, and that is also third law of motion. जिस बच्चे को जितना डांट पड़ता है वो बच्चा उतना ही अग्रेसिव हो जाता है, ठीक है। इसमें Newton, Newton third law of motion से रिलेट नहीं कर, मतलब इसको रिलेट कर सकते हो Newton third law of motion के हिसाब से, आप एग्जांपल नहीं दे सकते एग्जाम में, लेकिन फैक्ट is that कि आप Newton third law of motion यही बोलता है कि हर एक क्रिया के विपरीत और बराबर प्रतिक्रिया होती है। तो जो एग्जाम्पल मैंने दिया था कि भाई नाव चल, चलाने के लिए देखेंगे नाविक जो होता है वो पतवार से पीछे कर रहा था पानी को, आप आगे बढ़ने के लिए धर-, पाँव से धरती को पीछे पुश करते हो तो आप आगे बढ़ते हो। आप जब आप एग्जाम के, क्लास के बाद जब खड़े होगे, आप देखना, नोटिस, एक्सपीरियंस करना कि अगर धरती को सिर्फ जमीन को द-, नीचे की ओर दबाया जाए तो आप ऊपर की ओर जंप कर सकते हो, लेकिन आगे नहीं बढ़ोगे आप। आगे बढ़ने के लिए आपको धरती को पीछे की ओर पुश करना पड़ेगा, ठीक है। So that, that is, that is what Newton's third law of motion says. तो ये सारा जो है, ये सारी जानकारी आज के लिए थी। अभी मैं यहाँ पे रुक रहा हूँ। तो अभी तो हम लोगों ने सीखा Newton second law of motion क्या होता है, और जो है, आ, हाँ, Newton second law of motion क्या होता है, उसका, उसका, फॉर्मूला कैसे निकलता है, मतलब कैसे रिलेट, न्यूटन ने क्या बताया, हमने इसको कैसे रिलेट किया। Newton third law of motion हमने सीखा कि क्या है, कैसे है। और अब जो है सवाल ये है कि जो प्रॉब्लम्स है इसको सॉल्व करना कैसे करना है। तो दो, दो ही फॉर्मूला आप लोगों ने सीखा है। एक फॉर्मूला है Force equal to mass into acceleration, F equal to M into A. Sorry, मैंने स्टॉप, स्क्रीन शेयर स्टॉप कर दिया, तो मैं भी बता देता हूँ फिर से। Force equal to mass into acceleration जो सेकंड लॉ ऑफ मोशन था, और उसी से रिलेटेड जो हम लोगों ने पिछले पहले क्लासेस में सीखा था, ये आपका एक वाला फॉर्मूला ये है, ड्राइंग मत देखिए मेरा, Force equal to mass into acceleration, और acceleration is nothing but the change of velocity, यानी कि a equal to v minus u by t। तो यही दो फॉर्मूला आपको काम आएगा, इसी को लगा करके आप सारे प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हो। मैं जानबूझ के इस क्लास में एक भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं कर रहा हूँ, because these are very straightforward ones. आपको सिर्फ ध्यान रखना है कि यूनिट, मास का यूनिट, एक्सेलरेशन का यूनिट, वेलोसिटी का यूनिट और टाइम का यूनिट, इसको सिर्फ ध्यान रखिएगा। कभी भी कुछ कैलकुलेशन करते वक्त में इसको जो है भटकना नहीं है, ठीक है। अब जैसे मास का यूनिट किलोग्राम, ग्राम जो भी है, एक्सेलरेशन का यूनिट क्या होगा? ये होता है मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर या किलोमीटर प्रति सेकंड स्क्वायर, जो भी है, मतलब डिस्टेंस बाय टाइम स्क्वायर। क्यों? क्योंकि वेलोसिटी का स्पीड होता है distance by time, by time. यहाँ पे देखिए distance by time by time है, तो इसलिए डिस्टेंस बाय टाइम स्क्वायर, ठीक है। तो यूनिट को सिर्फ ध्यान रखिएगा। अभी करना ये है आपको कि नाइन्थ क्लास का ये चैप्टर एट है या किसी बुक में नाइन दिख रहा होगा, जो भी है चैप्टर जो बोलता है force and laws of motion, बल और गति का नियम। इस चैप्टर को उठाइए, उसमें जितना भी जो किया हुआ एक्सरसाइज है उसको देखिए, उसको करने की कोशिश कीजिए, और लास्ट में जो एक्सरसाइज है जो करने का होता है चैप्टर है एक चैप्टर के अंत में, उसको जरूर से कीजिए। उसको करने के बाद आपको आइडिया होगा कि जो हम लोग क्लास में पढ़ चुके हैं उसको हम यूज करके वो प्रॉब्लम को सॉल्व कर पा रहे हैं या नहीं। अगर सॉल्व कर पा रहे हैं तो फिर बढ़िया, नहीं कर पा रहे हैं तो फिर पकड़िए टीचर को कि सर ये समझ नहीं आया, फंस गए। ठीक है। So that brings us to the end of the class. Any questions? कोई सवाल है तो पूछिए भाई। No question. तो आप लोग को इतना खुला न्योता हम देते हैं कि भाई अगर कहीं पे पढ़ने के बाद में उसको एक्सरसाइज कीजिए, एक्सरसाइज करने के बाद में टीचर को पकड़िए। अगर कोई भी कॉन्सेप्ट को पढ़ाया गया क्लास में उसको आप यूज नहीं कर पा रहे हैं या कहीं पे फंस जा रहे हैं तो टीचर को पकड़िए कि भाई आपने तो घपला कर दिया, समझाया लेकिन हम लोग फंस जा रहे हैं। तो फंसने का कोशिश कीजिए, मतलब देखिए कि भाई ऐसा कुछ तो है क्लास में जो नहीं समझ में आ रहा है, क्योंकि जब तक आप उस सवाल के साथ में, जब तक प्रॉब्लम के साथ में स्ट्रगल नहीं करेंगे, आपको नहीं पता चलेगा कि आप जानते हो कि नहीं जानते हो। मेरा भाषण सुन के जाने के बाद अगर आप एक्सरसाइज नहीं करते हो तो मेरा भाषण जो है नेताजी का भाषण जिससे कम नहीं होगा। फिर उसको एक्सरसाइज में यूज कीजिए, सॉल्व कीजिए और पता कीजिए कि आपको समझ में आया कि नहीं आया और आपके टीचर ने आपको ठीक से बताया कि नहीं बताया। ठीक है, तो कीजिए और बताइए फिर। तो this brings us to end of this class. हम लोग अ, अभी हमारे पास छह मिनट का टाइम है, तो will take a break. Class on ही रहेगा, लेकिन जो है इंग्लिश क्लास के बीच में जो पाँच छः मिनट का टाइम है, आप लोग चाहें तो पानी वानी पी के फ्रेश होके रेडी हो जाइए, then we will start. ठीक है, उम्मीद करता हूँ कि कोई डाउट नहीं है। अगर डाउट है तो अभी पूछ लीजिए, अभी पाँच मिनट है।